Three year और five year की law entrance exam ये कब होने वाली है, syllabus क्या है, बुक्स कौन सी रेफर करनी है, हॉल टिकट कब मिलेगा, इन सारी चीज़ों पर आज इस वीडियो के माध्यम से हम बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है वैभव और स्वागत है आप सभी का Public Speaker आपके इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए ताकि जो रेगुलर अपडेट्स है आप तक पहुंचते रहे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं three year L L B की। जो three year L L B का फॉर्म फिल करना चाहते हैं entrance एग्जामिनेशन के लिए, बस दो दिन उनके लिए बचे हैं। उनतीस जुलाई को ये जो फॉर्म फिलिंग है ये बंद हो जाएगा। प्रोबेबली डेट जो है वो कुछ दिनों के लिए एक्सटेंड भी हो सकती है, लेकिन हम अभी नहीं बता सकते कि डेट एक्सटेंड होगी या नहीं। इसलिए जो स्टूडेंट्स three year L L B करना चाहते हैं उनको ये entrance exam देनी पड़ेगी और ये फॉर्म जो है उनको फिल करना पड़ेगा, इसलिए अकॉर्डिंगली आपको फॉर्म फिल कर लेना है। बात करते हैं फाइव ईयर law की। तो फाइव ईयर law की जो प्रोसेस है, जो उसका entrance exam फॉर्म भरने का टाइम था वो एक्सपायर हो चुका है। अब आप जो है वो फॉर्म फिल नहीं कर सकते। प्रोबेबली ऐसा हो सकता है कि शायद अगर गवर्नमेंट की तरफ से डेट एक्सटेंड की गई तो ही आप जो है फॉर्म फिल कर पाएंगे, अदरवाइज जो डेट है उन्होंने ऑलरेडी शायद सात दिनों के लिए एक्सटेंड की थी, अभी वापस एक्सटेंड होगी या नहीं ये बता नहीं सकते। मगर पिछले साल ऐसा हुआ था कि स्टूडेंट्स की डिमांड की वजह से गवर्नमेंट को कुछ दिन और जो है डेट एक्सटेंड करनी पड़ी थी, तो उसका जो फ़ायदा है बहुत से स्टूडेंट्स ने उठाया था। इस बार शायद डेट एक्सटेंड होगी या नहीं ये बता नहीं सकते, लेकिन अगर आपने फॉर्म फिल अभी भी नहीं किया है five year L L B के लिए या फिर three year L L B के लिए, तो शायद जो डेट है वो एक्सटेंड हो सकती है। आपको एक्स्ट्रा टाइम जो है फॉर्म फिल करने के लिए मिल सकता है, लेकिन अभी हम नहीं बता सकते। अभी के लिए आप फाइव ईयर का फॉर्म जो है वो फिल नहीं कर पाएंगे। इसी के साथ स्टूडेंट्स बार बार ये पूछते हैं कि सर बुक्स कौन सी रेफर करें, तो जो दो बुक ऑनलाइन अवेलेबल है मैंने उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है और उस पर एक डिटेल वीडियो ऑलरेडी हमने बनाया है, आप आई बटन में जाके वो वीडियो देख सकते हैं, जिससे आपको बुक्स के बारे में और अदर जो जानकारी है वो मिलेगी। इसी के साथ दोस्तों बहुत से स्टूडेंट्स को ये भी डाउट है कि सर हॉल टिकट कहाँ मिलेगा, तो हॉल टिकट जो है वो आपके लॉगिन में आपको मिल जाएगा। जिस वक्त ये फॉर्म फिलिंग की प्रोसेस सारी कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद आपका जो हॉल टिकट है आपको आपके लॉगिन में मिल जाएगा। इसी के साथ syllabus के बारे में भी बहुत से स्टूडेंट्स के मन में डाउट है कि syllabus एग्जैक्टली क्या है, उसके ऊपर भी ऑलरेडी वीडियो हमने बना रखा है, आई बटन में आपको वीडियो मिल जाएगा। इसी के साथ ये syllabus मैंने हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे भी पोस्ट किया है, आप उस टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए और रेगुलर अपडेट जो है वो आपको एजुकेशनल रिलेटेड इस ग्रुप पे मिलते रहेंगे। इसके बाद बात कर लेते हैं दोस्तों exam आपकी कब होने वाली है। जैसे कि मैंने आपको कहा था कि अगस्त के लास्ट वीक में या फिर सितंबर के फर्स्ट वीक में आपकी जो exam है वो हो सकती है।
इसके चांसेस अभी बढ़ गए क्योंकि कोरोना का जो अभी आप देख सकते हैं सिनेरियो वो थोड़ा कम हो गया है, कोरोना केसेस भी कम आ रहे हैं, इसलिए शायद गवर्नमेंट प्लान करे कि अगस्त या फिर सितंबर के जो फर्स्ट वीक है वहाँ पे आपकी exam ले ली जाए। सो आपको इस तरीके से ही prepare करना है कि अगस्त के लास्ट वीक में या फिर सितंबर के फर्स्ट वीक में आपकी एग्जामिनेशन होने वाली है। इसी के साथ दोस्तों आपका जो रिजल्ट है वो आपको आपकी जिस दिन exam हो जाएगी उसके पंद्रह से बीस दिन में आपका रिजल्ट आपको मिल जाएगा। ऑनलाइन तरीके से रिजल्ट आपको मिलेगा। उसके बाद जो फर्दर आपकी एडमिशन प्रोसेस है वो भी शुरू हो जाएगी। इसी में दोस्तों मैं आपको दो बोनस टिप देना चाहूँगा। पहली बोनस टिप ये है कि आपको आपके डॉक्यूमेंट जो है वो रेडी रखने हैं। टाइम पे अगर ऐसा होता है कि आपके पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं है तो आपकी एडमिशन जो है वो कैंसिल कर दी जाएगी, इसलिए डॉक्यूमेंट के साथ आप रेडी रहिए। डॉक्यूमेंट्स कौन से कौन से लगने वाले हैं उसके रिगार्डिंग भी एक डिटेल वीडियो हमने बना रखा है, आपको आई बटन में वो वीडियो मिल जाएगा। दूसरी बोनस टिप ये है दोस्तों कि जो करंट अफेयर का preparation है आपको बहुत अच्छी तरीके से करना है। आपको पता है अभी इंडिया में पेगासस का जो स्पाई का जो इशू है वो चल रहा है, इसके रिलेटेड भी आपको क्वेश्चन आ सकते हैं। उसके बाद आपको पता है कि ओलंपिक्स भी चल रहा है, इसके ऊपर भी आपको definitely hundred and one percent question ये पूछे जाएंगे, इसलिए उस हिसाब से भी आपको prepare करना है। इसी के साथ जो महाराष्ट्र में करंट अफेयर्स हो रहे हैं उस पर भी आपको ध्यान रखना है, जिसकी वजह से आपके जो करंट अफेयर के मार्क्स है वो डिडक्ट ना हो। तो दोस्तों आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी मिली होगी। अगर आपके मन में कोई भी डाउट है तो कमेंट्स के जरिए जरूर हम तक पहुंचाइए, और आप मुझे पर्सनली इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं, उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Thank you.